बिलकम टु मैंथकाल्स चैनल इन कुस्टंस को सुओर करें स्क्वेर हमने फाइंड करने है cin millennia किसी भी number का स्क्वेर फाइंड करना होता हम क्या करते है simple सा काम करें तो एक जो है कुस्टं जो जिसतरा हम करेंगे थारे वैसी हो जाने है सबसे पहलेought 7 यहां सेवन को स्क्वेश की सुन नहें उनोय एक सवीक्ष मैं कि पर देंगे इन का स्कुैष्ट कैसे स्कूर्ण करें इसकस के समों इसका हम्माइब मार्या 7 x 7 हमारे पास क्या आजागा 49 तो 7 नमबर था उसका स्क्वेर फाइंड किया तो 49 आगया इसी तरह आप नेक्स्ट में भी हमने यही करना है नेक्स्ट हमारे पास क्वेशन है उसमें नमबर 11 है सेम इसके साथ भी यही करेंगे 11 को राइट कर लिया गया गया इसी तरह नमबर इसका स्क्वेर फाइंड करना है तो इसके लिए भी ही करेंगे 19 राइट करेंगे next step 19 का हमार पास यहां पर square आ गया then 19 into 19 आ गया 19 को two times right कर लिया और जैसे अगर हमार पास यहां पर three होना q q find करना तो three होता है फिर इसका मतलब है 19 को three times right करना इसी तरह हमार पास नंबर की जितनी भी power होती इसका मतलब है उसको उतने time right करके आपने solve कर लेना होता है तो 19 into 19 होता है 361 तो यहां बहर राइट कर लेते हैं 361 next three के होगे questions fourth में हमार पास क्या है fourth में यह है कि नंबर 25 तो क्या करेंगे 25 के साथ भी वही काम करेंगे 25 का हम यहां पर right कर लेते हैं के square then 25 का square का क्या मतलब है 25 into 25 then multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा 625 चैनले इसी तरह next करते है 37 नंबर यहां पर और 37 then 37 का square then 37 two time और यह multiply करेंगे देखते हैं हमारे पास क्या आता है इनको multiply करेंगे आता है 1369 next हमारे पास है इसका six part उसमें क्या 75 का square करना है मल्टिप्लाइ करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा 5625 अब आपको पस कोई पी नंबर आ जाता है उसको square find करने को कहा जाए तो आपने simple क्या काम करना यही काम करना one first step में नंबर को write कर लेना then उसका square और square इससां से open होगा कि दोनों को multiply two times write करना multiply करके answer आ गया